नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान के बड़बोले विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने बीते दिनों कश्मीर पर कुछ ऐसा कहा कि अपने ही घर में घिर गए हैं। विपक्षी पार्टियों से लेकर कट्टरपंथी संगठनों तक तक ने उनकी आलोचना का की। जब माहौल गरमाया तो कुरैशी ने एहसास हुआ कि वह कुछ क्या बोल गए हैं। इसके बाद उन्होंने तुरंत एक बयान जारी करते हुए अपने पहले बयान को गलत करार दे डाला है। वैसे ये कोई पहला मौका नहीं है। ज़रूरत से ज़्यादा बोलने की आदत की वजह से विदेश मंत्री कई बार अपनी और मुल्क की बेइज्जती करवा चुके हैं। दरअसल कुछ दिन पहले ही एक पाकिस्तानी चैनल को दिए गए इंटरव्यू में कुरैशी ने अनुच्छेद 370 को भारत का आंतरिक मामला बता दिया था। इसके बाद पाकिस्तान में उनकी जमकर आलोचना हुई। नौबत यहाँ तक आ गई कि कुरैशी को सफाई देने पड़ी। सोमवार को उन्होंने ट्वीट कर कहा कि जम्मू कश्मीर कभी भी भारत का आंतरिक मामला हो ही नहीं सकता है। पाकिस्तानी पत्रकार ने सोशल मीडिया पर कुरैशी के इंटरव्यू का वीडियो शेयर किया है, जिसमें वह कह रहे हैं कि अनुच्छेद 370 के हटने से कोई परेशानी नहीं है। 370 पाकिस्तान के लिए अहमियत नहीं रखता, यह भारत का अंदरूनी मामला है। इस इंटरव्यू में पाकिस्तानी विदेश मंत्री ने 35 ए हटाने पर आपत्ति जताई है। उन्होंने कहा कि 35 ए पर केंद्रित है क्योंकि उससे इंडिया का डेमोग्राफी में बदलाव कर सकता है। बयान पर बवाल के बाद शाह महमूद कुरैशी ने ट्वीट करके सफाई पेश की है। उन्होंने लिखा है कि उन्होंने लिखा है कि मैं साफ कर दूं कि जम्मू और कश्मीर को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के एजेंडे में अंतर्राष्ट्रीय विवाद माना गया है। इसका समाधान तभी निकल सकता है जब संयुक्त राष्ट्र की निगरानी में जनगणमत संग्रह कराया जाए। जम्मू कश्मीर से जुड़ा कोई भी मसला भारत का अंदरूनी मामला नहीं हो सकता है। विदेश मंत्री के बयान को लेकर पाकिस्तान में जमकर बवाल हुआ है। खासकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग के नेता और पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के प्रवक्ता मोहम्मद जुबैर ने कुरैशी को जमकर खिंचाई की है। उन्होंने कहा कि कुरैशी का बयान कश्मीर को लेकर पाकिस्तान द्वारा ऐतिहासिक रूप से यू टर्न लेने जैसा है। उन्होंने आगे कहा कि पाकिस्तान कश्मीर को हमेशा विवादित क्षेत्र मानता आया है, लेकिन कुरैशी के बयान से ऐसा लग रहा है कि उन्होंने पाकिस्तान के रुख से यू टर्न मार लिया है। गौरतलब है कि 5 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 और 35 से हटा दिए थे और इसे केंद्र शासित प्रदेश कर घोषित कर दिया था। आपको यह खबर कैसी लगे हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और इसी तरह के न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।